जय बद्री विशाल, नमस्ते, प्रणाम। आज हम आपको भगवान बद्री विशाल के धाम से बाबा बद्री विशाल की यात्रा के दर्शन करा रहे हैं। मानसून का दौर अब खत्म हो चुका है कभी कभी बारिश होती है, एकदम ठंड बढ़ जाती है। चोटियों पर बर्फबारी का दौर देखने को मिल रहा है और बद्रीनाथ धाम की जो रौनक है वो एक बार फिर से लौट आई है। एक दिन के सात से आठ हज़ार श्रद्धालु अभी पहुँचने शुरू हो गए हैं। धीरे धीरे ये संख्या अब धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। हर तरफ़ अब एक बार फिर से चारधाम यात्रा का उत्साह दिखाई दे रहा है। बद्रीनाथ धाम में हर तरफ़ श्रद्धालु ठंड के बीच भी भगवान बद्री विशाल के दर्शनों के लिए पहुँचने शुरू हो गए हैं। और ये देखिए, ये दो दिन पहले की तस्वीर है जब बारिश हुई, अचानक से ठंड हो गई, लेकिन श्रद्धालुओं की भीड़ अपने आप में देखते हुए बन रही थी। और अब मौसम जहाँ सुहाना हुआ है, मौसम साफ हो गया है, सड़क मार्ग बीच में बंद थे, अब पूरी तरह से खोल दिए गए हैं। और सबसे बड़ी बात है, अब रात को 10 बजे से 5 बजे सुबह तक रास्तों को बंद किया जा रहा है ताकि जो रास्ते टूटे हुए थे, जहाँ पे भारी मलबा था, उन्हें चमोली जिला प्रशासन के द्वारा हटाया जा रहा है। और ये देखिए मंदिर के अंदर की तस्वीर, जो दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ है, यहाँ पे हर कोई लाइन में लगा है बाबा बद्री विशाल के दर्शनों के लिए। और मौसम साफ हुआ तो बाजारों में गाड़ियों की लंबी कतार जाम जैसी स्थिति थोड़ी बहुत देखने को मिल रही है। ये जाम बताता है कि अब यात्रा एक बार फिर से चल पड़ी है। अगर आ रहे हो, अब सबसे बेहतर समय है नवंबर अंतिम तक भगवान बद्री विशाल के कपाट खुले रहते हैं। पंद्रह नवंबर के बाद का दिन होता है जब कपाट बंद होते हैं। अभी दिन का पता नहीं है, दशहरे में पता चलेगा। जब दशहरा का दिन आएगा उस दिन कपाट बंद होने का मुहूर्त निकाला जाएगा। और इस समय अब धीरे धीरे, क्योंकि इस समय पितृपक्ष श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं, बद्रीनाथ धाम में बड़ी संख्या में श्रद्धालु आ रहे हैं। बाबा केदार के धाम में तो और भी ज़्यादा श्रद्धालु इस समय पहुंच रहे हैं, क्योंकि पितृपक्ष में बद्रीनाथ और बाबा केदार के धाम में बहुत बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं। हर कोई अपने पितरों की मोक्ष की कामना के लिए पहुंचता है, और चाहे वो दर्शन करने वाले हों या फिर पितृ मुक्ति की कामना करने वाले हो, हर तरफ इस समय भीड़ दिखाई दे रही है। और जो चारधाम यात्रा मार्ग है, जोशीमठ से जब हम आगे बढ़ते हैं तो इस तरह की खचाखच सड़कें अब धीरे धीरे सुधारी जा रही हैं। जहाँ पे बंद है, जहाँ पे मलबा ज़्यादा है, उन्हें सुधारा जा रहा है। सड़क एकदम चौड़ीकरण, जो जोशीमठ से मारवाड़ी का पोजीशन था उसे चौड़ा किया जा रहा है, यहाँ पे उसका काम चला है। गाड़ियों की कोई आ रही हैं, कोई जा रही हैं, हर तरफ इस समय एक नया जो यात्रा का सैलाब है, उत्साह है, वो दिखाई देने लगा, क्योंकि मानसून का दौर एकदम यात्रा को ठप कर देता है। जब मानसून बीतता है उसके बाद एक नया उत्साह, एक नए दिन की तरह दिखाई देता है जो अब दिखाई देने लगा है। सड़कों पे चलो तो एकदम गाड़ियों की कतार, हल्का जाम, जगह जगह रुकती गाड़ियाँ, क्योंकि यात्रा के दौरान ये सब होता है। ये देखिए बड़े बड़े पत्थरों को काट कर जो ये सड़क पतली है जोशीमठ से मारवाड़ी तक, इन्हें भी अब चौड़ा किया जा रहा है। और अगले साल की जो यात्रा होगी वो शायद जोशीमठ से मारवाड़ी तक एकदम बहुत ही आसान होगी और सफ़र इतना मस्त बनाती है ये सड़कें। आने वाले दो से चार दिनों में ये सड़कें बिल्कुल सटासट बहुत सुंदर हो जाएगी, क्योंकि मानसून का दौर बीत चुका है और अब सड़कों को दुरुस्त करने का काम चमोली जिला प्रशासन के द्वारा किया जा रहा है। हर तरफ इस समय मशीनें लगाई गई हैं। अगर रास्ता बंद भी होता है तो प्रशासन पूरी व्यवस्था करता है खाने की, रहने की। इस समय प्रशासन, जो जिला प्रशासन है, चमोली के जो जिलाधिकारी हैं संदीप तिवारी, वो बहुत ही अच्छे अधिकारी हैं। उन्होंने पूरा ख्याल रखा है और हर काम को तेज़ी से करवा रहे हैं। और यह जैसे ही हम मारवाड़ी पुल को क्रॉस करते हैं तो इसके बाद यहाँ से बद्रीनाथ 35 किलोमीटर रह जाता है, गोविंद घाट 10 किलोमीटर, और यहाँ से सटासट गाड़ियाँ चलती हुई एकदम। ये दुकान ढाबे जो हैं अब इनमें भी गाड़ियों की, जो यात्रियों की गाड़ियाँ हैं वो रुकने लगी हैं। अलग सा उत्साह दिखाई देने लगा है। पहले इतनी यात्रा जब सीजन में चलती थी तब आते थे, अब डाउन सीजन में भी अच्छी खासी यात्रा यहाँ पे देखने को मिल रही है। मारवाड़ी से जब विष्णुप्रयाग के लिए निकलते हैं तो ये सड़क एकदम बहुत सुंदर और सटा चकाचक सड़क है, बिल्कुल ब्लैक डामर इसमें दिखाई देता है। गाड़ी इतनी तेज़ भागती है, हर कोई यहाँ पे तेज़ी से निकलता है, सफ़र को और भी आनंददायक बनाता है। ऐसी सड़कें अगर पूरे पूरी हो जाए, क्योंकि अब दो चार दिन और लगेगा, उसके बाद सारी सड़कें ऐसी ही दिखाई देंगी, क्योंकि मानसून का जो जख्म है उन्हें थोड़ा हटाने में समय लगेगा, लेकिन काम तेज़ी से चल रहा है। और ये हर तरफ ढाबे खुल चुके हैं। ये ढाबे बरसात में बंद हो जाते हैं क्योंकि बरसात में कोई आता नहीं है, बहुत कम भीड़ हो जाती है। ऐसे में हर कोई, ये अभी किसी ने खोला नहीं है, वो भी अब खोलने वाले हैं। ये विष्णु प्रयाग पहला प्रयाग जो होता है बद्रीनाथ धाम से शुरू होती है। विष्णु प्रयाग पहला प्रयाग, यहाँ पे भी यात्रियों की भीड़ देखने को मिल रही है। हर कोई यहाँ पे रुक के अपने लिए गंगा जल ले जाता है। और यहाँ से जैसे ही बद्रीनाथ पहुँचो तो बद्रीनाथ की रौनक शाम के समय, चाहे वो तप्तकुंड हो या आदि केदारेश्वर हो या फिर भगवान बद्रीविशाल का मंदिर, हर तरफ उत्साह दिखाई दे रहा है। अगर आप लोग आना चाहते हैं, सबसे बेहतर समय अब शुरू हो चुका है, कपाट बंद होने। हाँ, गर्म कपड़े अपने साथ जरूर लाएं, क्योंकि अब सर्दी का दौर शुरू हो गया है। सुबह शाम टोपी दस्ताने और गर्म कपड़ों के साथ ही बदरीनाथ यात्रा पे आए। और थोड़ी सी अगर बारिश हो गई तो एकदम से ठंड बहुत ज़्यादा हो जाती है और हो सकता है बर्फ़बारी भी आपको देखने को मिले, क्योंकि रात और सुबह के समय मंदिर की अपनी आप में अद्भुत झलक देखने को मिलती है। लाइटों के बीच चमकता भगवान बद्री विशाल का मंदिर। और शाम के समय जो यात्री पहुंचते हैं, क्योंकि देहरादून, ऋषिकेश, हरिद्वार से जो यात्री पहुंचते हैं वो शाम के समय बद्रीनाथ पहुंचते हैं, तो शाम के समय थोड़ा सा भीड़ बढ़ जाती है। और ये भीड़ देखिए, ये शाम की भीड़ है, क्योंकि ये लोग अभी अभी पहुंचते हैं, स्नान करते हैं तप्त कुंड में, उसके बाद मंदिर दर्शन के लिए आते हैं। और ऐसे में शाम के समय जो है सबसे ज़्यादा रस होता है मंदिर में। और मंदिर अपने आप में बहुत ही चमकदार, अपने आप में बेहद अद्भुत दिखाई देता है। यात्रियों की भीड़, लाइन लगी हुई, बाजारों में भीड़, हर तरफ सिर्फ यात्रियों की भीड़ इस समय है, क्योंकि अब मानसून का दौर बीता है, यात्रा एक बार फिर से अपने उत्साह के साथ चल पड़ी है। ठंड भले ही बढ़ चुकी है, लेकिन रास्तों में या फिर कहीं भी देखें इस समय यात्रियों का अलग उत्साह दिखाई दे रहा है। और अब धीरे धीरे कपाट बंद होने की तरफ बढ़ेंगे। बाजारों में हर कोई अपने लिए बद्रीनाथ धाम की पहचान ले जाता हुआ बाजारों में भीड़ है। ठंड बढ़ गई है, हर कोई गर्म कपड़े पहने हुए दिखाई दे रहा है। अब नवंबर में कपाट बंद होंगे, उसके बाद फिर अगले साल खुलेंगे। लेकिन मानसून के बाद एक अलग उत्साह, जैसे कि कपाट खुलने के समय एक नया उत्साह रहता है कि इस बार कपाट खुल रहे हैं, वैसा ही उत्साह मानसून के बाद अब धीरे धीरे दिखाई देने लगा है। ठंड है, लोग जल्दी अपने घरों में जाते हैं, लेकिन बद्रीनाथ धाम में जो तप्त कुंड है वहाँ पे इस ठंड का भी पूरा, मतलब ठंड से निजात पाने का पूरा इंतजामात है, क्योंकि तप्त कुंड में एकदम गर्म पानी निकलता है। और ये देखिए दो दिन पहले की तस्वीर, जब बारिश हो रही थी बद्रीनाथ धाम में, उसके बीच भी इतने कड़ाके की ठंड, जब चोटियों पे बर्फबारी हो रही थी, तब भी श्रद्धालुओं की भीड़ यहाँ पे थी। और भगवान बद्री विशाल का जो मुख्य ये द्वार है, ये अपने आप में भगवान बद्री विशाल, हम लोग जब कभी भी देखते हैं तो इसी को जय बद्री विशाल कह देते हैं, तो ये इसकी आस्था ही हमारी बद्री विशाल के सा, सामने वो है। और भीड़, बारिश, ठंड इस समय ज़रूर देखने को मिल रही है, लेकिन यात्रियों का उत्साह, चाहे वो बारिश के बीच पैदल रास्तों पे आप यात्रियों को देखो, कोई कंधी में आ रहा है, हेमकुंड साहिब के यात्री भी इस समय बद्रीनाथ धाम आ रहे हैं। हेमकुंड साहिब की यात्रा 10 अक्टूबर को बंद हो जाएगी, लेकिन बद्रीनाथ की जो है नवंबर 15 के बाद कपाट बंद होने की तिथि निकलेगी, तब पता चलेगा। बारिश के बीच भी, ठंड के बीच भी लोग छाता पकड़ के गर्म कपड़ों के साथ बद्रीनाथ मंदिर के दर्शनों के लिए पहुंच रहे हैं, बरसाती पहन के पहुंच रहे हैं, क्योंकि ठंड हो जाती है, पानी एकदम शरीर पे लगता है तो भीग जाते हैं, इस कारण यहाँ पे बरसाती मिल जाती है। और हर तरफ एक बार फिर से रौनक लौट आई है। चाहे ये देखिए बदरीनाथ धाम की जो चोटियाँ हैं बर्फ़ से सफ़ेद हो चुकी हैं और अब जैसे जैसे यहाँ पे बारिश होती रहेगी वैसे वैसे ये चोटियाँ और बर्फ़ से लकदक होती रहेंगी। हालांकि इसके साथ ही ठंड यहाँ पे ज़बरदस्त देखने को मिलेगी, लेकिन बदरीनाथ धाम तो वैसे ही ठंडा है, हर कोई यहाँ पे ठंड के हिसाब से ही आता है। पर जो आने वाले हैं उनके लिए मैं एक ही बात कहूँगा, रास्ते ठीक हो चुके हैं। हो सकता है कहीं पे आपको जाम से दो चार होना पड़े, लेकिन जाम भी ज़्यादा देर नहीं रहेगा, पाँच से दस मिनट ज़्यादा से ज़्यादा। कहीं पे रास्ते बंद होते हैं तो उसे भी तुरंत खोल दिया जाता है और ऑप्शन जो दूसरे डाइवर्ट रूट होते हैं उन रूटों से यात्रा करवाई जाती है। अब पत्थर गिरने का डर नहीं रहता है, मानसून का दौर ख़त्म हो चुका है। हाँ, ठंड बढ़ चुकी है, गर्म कपड़े लाएं, चाहे आप बाबा केदार के धाम पे आ रहे हैं या फिर बद्री विशाल के धाम पे आ रहे हैं, सात पक्ष में आ रहे हैं तो अपने पितरों, अगर आपके पितृ हैं, अगर आप बुजुर्ग हैं, पितृ हैं, तो पितरों का मोक्ष के लिए यहाँ पे पिंडदान तर्पण जरूर करें ताकि आपके पितरों को मोक्ष की कामना हो। अगर युवा हैं तो भगवान बद्री विशाल के दर्शन जरूर करें, यहाँ का प्रसाद पाएँ, भोग जरूर खाएं। और आने वाला समय जो होगा वो बदरीनाथ धाम की कायाकल्प बदल देगा, नया बदरीनाथ धाम देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, जय बद्री विशाल, जय बाबा केदार।